वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर देना चाहती हूँ कि ये कोई स्पॉंसर्ट वीडियो नहीं है ये एक रेक्वेस्टेट वीडियो है बहुत से वीवर्स जानना चाहते थे कि मैं बात्रूम टाइल्स की क्लीनिंग कैसे करती हूँ बात्रूम को आप कितना भी ड्राइ और क्लीन रखें लेकिन एक टाइम के बाद हार्ड वाटर स्टेंज और डर्स्ट की वज़ा से टाइल्स डिर्टी दिखने लगती हैं बहुत ही नेरो स्पेस और कॉर्नर में डर्ड इस तरह से स्टिक हो जाती है कि उन्हें निकालना अगर आम इसका यूज डेली बेसिस पे करते हैं तो एक बार इसके साथ कीगी क्लीनिंग के बाद 3-4 मंस तक इसकी जरूरत नहीं पड़ती है किचन काउंटर को क्लीन करना हो या फिर घर की डस्टिंग करनी हो मैं हमेशा डियावाई क्लीनर का ही यूज करती हूँ क्योंकि ये वो काम है जो डेली और रेपिटली करने होते हैं तो किसी तरह के भी हार्ड केमिकल्स का यूज डेली बेसिस पे नहीं होना चाहिए तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ टाइल क्लीनर और टाप क्लीनर जिसको मैं पिछले 2 साल से यूज कर रही हूँ तो मैंने लावा सबसे डर्टी लगते हैं हाड वाटर स्टेंज तो किसी तरह का कोई भी स्टें हो आपका वाश्म शाइन ही करेगा आफ्टर यूज इस क्लीनर और यह है वो क्लीनर मैजिक मोमेंट्स यहां पर लिखा भी है सेरा क्लीन रैपिड एक्शन टाइल क्लीनर और वाकिया ह सारे यहां पर लिखे हो है इसका प्राइज है 208 और एक बॉटल मेरी एक साल चल जाती है जबकि मेरे घर में फोर वाश्रूम है बहुत ही कम लगता है यह और 200 में मेरे को एक साल के लिए अगर टाइल क्लीनर मिल जाए तो बहुत महंगा सौदा नहीं है मैं आपको इन प्र कर लेंगे तो ज़स्ट हमने इसको गीला करना है जादा पानी वहाँ पे नहीं होना चाहिए उसके बाद हम क्लीनर का स्प्रे करेंगे यह स्प्रे आप फ़्टाइज पे वौल टार्ईल पे कहीं पर बी कर सकते हैं जहां पी आप क्लीनिंग करना चाहते हैं लगा देने के दो मिनिट में ही अपना काम कर देता है दो मिनिट के बाद उसी स्क्रबर से आप टाइल्स को स्क्रब करना शुरू करेंगे स्क्रब करते करते आप देखेंगे कि आपकी टाइल्स कितनी क्लीन होना शुरू हो गई है वाश्रूम की साइड्स, कॉर्नर्स को अच्छे से रब करें क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा गंद्गी होती है आप उसके लिए ब्रश का इस्तेमाल भी कर सकते हैं आप देख पा रहे हैं डिफरंस क्लीनिंग के पहले और क्लीनिंग के बाद अब यहाँ पे कोई भी स्टेन आपको नजर नहीं आएगा और इस तरह से पानी के साथ इसे अच्छे से वाश कर लें आपको क्लीन करने के लिए मैं यूज करने हूँ यहां पर टैपी सीपी केर आप की हरत्रा की प्रॉबलम के लिए यह बेस्ट क्लीनर है का प्राइज है 165 तो आप देख सकते हैं स्टेनले स्टील की जितनी बी टाप्स होती है हमारे घर में उनमें इस तरह के हार्ड वर्टर स्टेन्स जरूर आ जाते हैं जोकि देखने में बहुत ही जादा गंदे लगते हैं अगर मैं इनको डिटर्डन से भी साफ करती हूँ तो उतने क्लीन नहीं हो पाते जितने इस क्लीनर से हो जाते हैं तो कॉटन के कपड़े के उपर थोड़ा-थोड़ा हम क्लीनर लगाते रहेंगे और इसके उपर रब करेंगे दो मिनट तक इसको छोड़ेंगे और उसके बाद साफ कपड़े से इसको साफ कर देंगे इसके साथ क्लीन करने के बाद हमारी टैप्स में नई टैप्स जैसी शाइनिंग आ जाती है पाथरूम की रेगलर क्लीनिंग की बज़र से बहुत कम होता है कि ऐसे क्लीनर की ज़रूरत पड़े लेकिन 6 मन्त में अगर आप ऐसे क्लीनर को एक बार यूज़ कर लेते हैं तो आपका वाश्रूम हमेशा शाइन करता रहेगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ तिल दिन बाई टेक केर और स्टे हल्दी